नमस्कार, capital tv का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। भाई और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। 26 जून 1975 को आकाशवाणी के माध्यम से कहे गए ये शब्द तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के थे। संदेश साफ था कि एक तानाशाही सरकार को बनाए रखने के इरादे से, अपने अन्य गलत कामों और नाकामियों को छिपाने के इरादे से देश में लोकतंत्र को कैद कर लिया गया था। आपातकाल की आज 25वीं बरसी है, पर जिस मानसिकता के कारण आपातकाल लगाया गया वो आज भी कांग्रेस पार्टी में जीवित है। पर Rahul Gandhi को देखिए, जो इन दिनों संविधान की कॉपी लेकर घूम रहे हैं, पीएम मोदी को तानाशाह बताते हैं। आज Rahul Gandhi ने संविधान की कॉपी को हाथ में रखकर सांसद के तौर पर शपथ ली। जय हिंद जय संविधान का नारा लगाया। तो लोकतंत्र की हत्या और संविधान को कुचलने वाले आज क्यों संविधान की दुहाई दे रहे हैं, आज इस पर चर्चा करेंगे। पर आज सदन में काफी कुछ हुआ। Lok Sabha में सांसद पद की शपथ के दौरान ओवैसी ने फिलिस्तीन के समर्थन में जय फिलिस्तीन का नारा लगाया, जिस पर बवाल भी काफी बढ़ गया है। बवाल के बीच भारतीय जनता पार्टी के बरेली से सांसद छत्रपाल गंगवार ने शपथ के बाद जय हिंदू राष्ट्र का नारा लगा दिया। तो आज सदन में कैसे बरपा हंगामा, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
ये Rahul Gandhi संविधान की कॉपी लेकर आज शपथ क्यों ले रहे थे?
देखिए, Rahul Gandhi जो है वो बॉलीवुड के उस डायरेक्टर प्रोड्यूसर की तरह हो गए हैं कि जिनको लगता है कि कोई फॉर्मूला मिल गया। ये झूठ, फरेब, गारंटी कार्ड, संविधान खतरे में है, ये उनके लिए लगता है कि बड़ा हिट फॉर्मूला हो गया। जैसे आप अमिताभ बच्चन की दस फिल्में एंग्री यंग मैन वाली देख लें तो आप स्टोरी लाइन में कंफ्यूज कर जाएंगे कि कौन सी फिल्म, कौन सा सीन जंजीर में था, कौन सा दीवार में था। तो ये Rahul Gandhi की मनस्थिति है। उनको लग रहा है यूरेका यूरेका मिल गया प्रधानमंत्री मोदी को घेरने का सबसे बड़ा हथियार संविधान। भाई थोड़ा पढ़ भी लो उसको, संविधान को ले, पता नहीं मुझे तो कोई आदमी जाए सुप्रीम कोर्ट, मैं कह रहा हूं इनकी सारी हेकड़ी बंद हो जाएगी। ये संविधान को जिस तरह से अपमानित कर रहे हैं, लाल काली डायरी जो है लंबी सी वो नोटबुक जो होता है उस तरह का होटल में टेबल पे रखा हुआ होता है, उस तरह की डायरी आपने दे दिया है और कह दिया भाई संविधान है, संविधान है।
उसकी एक गरिमा है, किस प्रोपोर्शन में छपेगा, फ्रंट पेज में क्या कलर होगा, क्या स्कीम होगा, वो सारी चीजें हैं। तो खैर Rahul Gandhi से ज्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए, लेकिन आपने आज एक ऐसा तार छेड़ा है कि जिसमें तो इंडी गठबंधन वाले आज कुछ बोलने के लायक ही नहीं बचे। ये लालू यादव, ये मुलायम सिंह, कांग्रेस में बहुत सारे लोग अभी चले गए हैं, ये सब इन लोगों ने डंडे खाए हैं, पिटाई हुई है इनकी, जान प्राण लेकर के ये लोग छिपते फिरते थे कि कहीं इंदिरा गांधी की पुलिस न देख ले, और ये आज तानाशाही की बात कर रहे हैं। तानाशाही होती तो जिस तरीके से आज उद्दंडता दो दिन से Rahul Gandhi कर रहे हैं वो नहीं कर पाते।
जी।
आप वहां पे जो ओथ है, ओथ के अलग एक भी शब्द कैसे पढ़ सकते हो? और Protem Speaker क्यों इस तरह से उनको अलाउ कर रहे हैं? इस देश में कोई डेकोरम, कोई तरीका, कोई प्रोटोकॉल है या नहीं है? आप वहां पे शपथ लेने जा रहे हो, संविधान को हाथ में लेने की इजाजत कैसे दी गई? कोई अल्लाह अकबर कह रहा है, कोई कुछ आकर के कह दे रहा है। ये लोग मुखौल उड़ा रहे हैं। ये जो डेमोक्रेसी का मुखौल यही इसी तरीके से उड़ाया जाता है। संविधान लेकर के घूम रहे हैं। संविधान को सबसे ज्यादा किसने तबाह और बर्बाद किया? कांग्रेस पार्टी के अलावा ये किसी के ऊपर ये दोष नहीं है। आपने प्रियम्बल बदल दिया। प्रियम्बल वो है जो संविधान की आत्मा है। आपने तमाम चीजों को बदला। एक तरीके से समझ लीजिए कि इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी के दौरान किस तरीके से बदला, एक एक विपक्षी नेताओं को जेल में डाल दिया, न डिबेट हुआ न डिस्कशन हुआ, प्रियम्बल बदल दिया गया, सेकुलरिज्म वर्ड डाल दिया गया, सोशलिज्म वर्ड डाल दिया गया। और ये देश हाथ में चूड़ी पहन करके ये सारी चीजों को सहता गया। और अभी उस तानाशाही के दौरान हिंदुस्तान के डेमोक्रेटिक हिस्ट्री के ऊपर जो काला धब्बा है, उस दौरान ये जो संविधान में बदलाव किए गए उसको ये लोग सही संविधान बता करके पेश कर रहे हैं। प्रियम्बल में क्या लिखा हुआ है? कोई जाए कोर्ट और बताए कि सबसे बड़ा फ्रॉड तो हमारे संविधान के साथ उसके पहले पेज पे ही हो गया है।
ये जो प्रियम्बल है उसमें आप क्या लिख रहे हो? We the people of India, जो सेकुलर और सोशलिस्ट वर्ड आपने डाला, आप उसमें लिख रहे हो कि फला फला तारीख को हम अपने आप को यह संविधान दे रहे हैं, और नीचे अमेंडमेंट भी लिखा हुआ है। संविधान दिया हुआ पहले 1950 और बदलाव जो है सेवेंटीज में हो रहा है, तो तारीख बदल दो। प्रियम्बल में चेंज करने का अधिकार किसको है? ये बेसिक प्रिंसिपल्स के साथ, बेसिक स्ट्रक्चर के साथ खिलवाड़ हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट चुप, सारी पॉलिटिकल पार्टी चुप, सारे एकेडमिशियंस चुप। ये इतना बड़ा फ्रॉड हमारे संविधान के साथ हुआ है और ये लोग बेशर्मी की तरह दिखाने में संविधान को बचाना है। संविधान को बचाने का सबसे पहला तरीका है कि इंदिरा गांधी के दौरान जो भी बदलाव किया गया है, प्रियम्बल हो या कोई भी हो, उसको उठा करके पहले डस्टबिन में डालो। बाबा भीमराव अंबेडकर का जो प्रियम्बल है वो वापस लागू करो, तब आप ये कहोगे कि संविधान को बचा रहे हैं।
बिल्कुल, और सर ने जो बात कही कि परमिशन किसने दिया कि Rahul Gandhi संविधान लेके आ गए, कि जिस तरह से Rahul Gandhi ने आज संविधान लेकर शपथ लिया है, क्या इस पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए?
देखिए, संविधान लेकर शपथ लिया और उस पर कार्रवाई अगर संसदीय परंपराओं के अनुसार सोचे और संसदीय नियमावली के अनुसार सोचे, दोनों में अलग-अलग अंतर दिखाई पड़ता है। सीधे इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती क्योंकि ये अपने हाथ में संविधान की प्रति लिए हुए हैं। लेकिन फिर भी जो परंपराएं हैं कि वहां पर एक पेज दिया जाता है, उस पेज के अनुसार जो फॉर्मेट है उसमें आप संसद के तौर पर शपथ लेते हो और उसके बाद कोई और स्लोगन उस बीच नहीं बोल सकते, कोई और आपके आसपास कोई ऐसे आपत्तिजनक चीजें नहीं हो सकती। लेकिन चूंकि संविधान को ये अपने हाथ में लेकर घूम रहे हैं, तो इसके लिए अगर कोई विवाद पैदा करेगा तो कांग्रेसी चिल्लाने लगेंगे कि देखो अब तो संविधान रखना भी अपराध हो गया। ये समस्याएं हैं हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर कि लोग इस डेमोक्रेसी के मायने सही से समझ नहीं पाए और उनको दिग्भ्रमित किया जा सकता है, जैसे कांग्रेस वालों ने अभी किया है चुनाव से पहले भी कि संविधान को खत्म करने जा रहे हैं पीएम मोदी। किस आधार पर खत्म करने जा रहे हैं, कैसे संविधान को बदल देंगे, इन लोगों ने कभी एक शब्द नहीं बोला। अगर उस पर विवाद होता, उस पर डिबेट होता और ये अपने तर्क रखते कि देखो भाई संविधान में ऐसा ऐसा संशोधन करेंगे जिससे कि डिक्टेटर बन जाएंगे पीएम मोदी, तो उस पर जवाब दिया जाता कि कौन डिक्टेटर बनने की कोशिश कर रहा है। अगर जिस दिन पीएम मोदी को डिक्टेटर बनना होगा, उसी तरीके से Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge जैसे लोगों को जेल के अंदर भेज देंगे, जैसे इंदिरा गांधी ने जयप्रकाश नारायण को जेल के अंदर भेज दिया था। जितने बड़े-बड़े नेता समाजवादी परिवार के थे, जिन लोगों ने उनके खिलाफ आवाज उठाई थी, सबको जेल के अंदर भेज दिया था। हजारों लोग जेल के अंदर थे। यहां तक कि जिस व्यक्ति ने इंदिरा गांधी के खिलाफ गवाही दी थी राजनारायण के मामले में, जिन्होंने केस किया था कि रायबरेली में सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया गया है, और उस व्यक्ति के घर में दूसरे दिन ही पुलिस पहुंचती है और फर्जी तरीके से उसके यहां हथियार रख के पकड़ के ले जाती है। ये जितनी ज्यादतियां अत्याचार किया गया था, आज ये लोग बताएं कि कांग्रेस का इतना नेता अभी करप्शन के मामले में फंसा हुआ है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का वरदहस्त प्राप्त है तो वहां से बेल लेकर बाहर आते हैं। सरकार ने कौन से ऐसे काम किए हैं जिससे इन लोगों ने विवाद पैदा किया कि अब संविधान को खतरा पैदा हो गया है। इसलिए जो ये दिग्भ्रमित करने की कोशिश करते हैं, लोग उस बात को समझ नहीं पाते, क्योंकि अभी भी लोकतंत्र हिंदुस्तान में परिपक्व नहीं हो पाया है लोगों की नजरों में। यहां पर लोगों को बेवकूफ बनाया जा सकता है, इसीलिए इसका दुरुपयोग Rahul Gandhi भी कर रहे हैं और दूसरे नेता भी उनके साथ साथ चलते हुए इस पूरे प्रकरण का दुरुपयोग कर रहे हैं कि कैसे भी भारतीय जनता पार्टी के तरफ से या सरकार के तरफ से नियम कानून के होते हुए भी किसी तरीके से एक्शन तो लिया जाए। ये तो चाहता है संविधान की कॉपी लहराते रहे, संसद भवन के अंदर जब Parliament का प्रोसीडिंग चल रहा हो उस समय हम हंगामा करें, हल्ला करें, स्लोगन लाएं और ले जाकर पोस्टर चमकाए वहां पर, और सरकार की तरफ से, स्पीकर की तरफ से कहीं से कोई एक्शन हो कि फिर बाहर आकर हंगामा करेंगे कि देखो हम लोगों के साथ अन्याय किया जा रहा है। लेकिन सरकार अभी चुप है थोड़े समय के लिए। आज Protem Speaker ने उन सारे शब्दों को, जितने स्टेटमेंट थे, सारे स्लोगन को और पोस्टर जो दिखाए जा रहे थे, सबको रिकॉर्ड से बाहर करवा दिया है। और फिर आगे ये बताया जा रहा है, संकेत दिया जा रहा है कि आगे से ऐसे करोगे तो फिर सीधे इस पूरे परिसर से उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा।
मतलब Rahul Gandhi संविधान को अपना हथियार बना रहे हैं, लेकिन आज ओवैसी की तरफ से फिलिस्तीन के समर्थन में जिस तरह के नारे लगाए गए हैं, ऐसा क्यों किया गया?
भाई होगा ही, क्यों नहीं होगा, कौन मना करेगा? अभी अल्लाह अकबर हुआ है, कल फिलिस्तीन होगा, परसों जो है वो बोलेंगे कि भाई यहाँ पे हम जिहाद करेंगे देश के अंदर में, वोट जिहाद। तो इन लोगों ने, कांग्रेस पार्टी ने बाकायदा अनाउंस किया फर्रुखाबाद में, अभी सब कुछ होगा। एक खालिस्तानी टेररिस्ट है, उसको लोगों ने जिता दिया। भाई डेमोक्रेसी है ना, तो किसी भी चोर, उचक्के, डकैत, बलात्कारी, भ्रष्टाचारी, टेररिस्ट, नक्सली, आतंकवादी, जिहादी, किसी को भी जिता दो, यही तो चाहते हैं ये लोग। तो अभी तो शुरुआत है ये, अभी तो ये शुरुआत है। फिर से उनको लग रहा है कि भाई ये जो इंडी गठबंधन के लोग हैं कोई इसको मना नहीं करेगा, बीजेपी है उसको भी सेकुलरिज्म का जो है वो चखना ये लोग चाट चुके हैं, जो सबका साथ सबका विश्वास सबका ये करने के चक्कर में कोई कुछ नहीं रोकेगा, हम बोलेंगे, कौन रोकेगा उसको? भाई कोई कानून है, कोई कानून ही नहीं है, और संविधान बचाएंगे ये लोग। ये सब चोर उचक्कों का गैंग है ये। मैं आपको सही बात बता देता हूं कि क्यों ये संविधान संविधान और ये और वो डेमोक्रेसी खतरे में, तानाशाही, ये क्यों सबसे ज्यादा वही तानाशाही तानाशाही चिल्ला रहा है जो सबसे बड़ा चोर है। सीधा सीधी बात है। प्रधानमंत्री ने कहा है भाई ईडी एक्शन लेगी सबको। देखिए केजरीवाल गया जेल, तानाशाही तानाशाही कहा है, निकलेगा नहीं बाहर। तो कहने के लिए क्या हुआ कि देखिए हम तो पॉलिटिकल अपोनेंट है इसलिए हमको जेल में डाला, हम पॉलिटिकल अपोनेंट है, हम चुनाव जीतते हैं, हमें लूटने की आजादी दे दो, जितना ज्यादा वोट हम पाएंगे उतनी बड़ी डकैती करेंगे, इसका लाइसेंस चाहिए। अभी आने वाला है ये Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, खड़गे, ये सब जो बेल के ऊपर बाहर हैं, नेशनल हेराल्ड केस, वो सब बताया जाएगा। ये तो भारतीय जनता पार्टी वाले ही, इनकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, जो सामने देशद्रोही लोग नजर आ रहे हैं, चाइना से फंड लेने वाले लोग नजर आ रहे हैं, चाइनीज दलाली करने वाले लोग नजर आ रहे हैं, सेना के खिलाफ बोलने वाले लोग नजर आ रहे हैं, नक्सलियों के साथ खड़े होने वाले लोग नजर आ रहे हैं, उनके खिलाफ ये लोग एक्शन नहीं लेते। क्यों? इनको डर लगता है। डर किस लिए लगता है? लोग कहेंगे भाई तानाशाही हो गया है। अरे भाई बोलने दो, उसके बोलने से क्या होगा? लेकिन देश ऐसे नहीं चलेगा, ये देश ऐसे नहीं चलेगा। अगर आप लोगों ने रोका नहीं, ये टुकड़े टुकड़े गैंग इस देश को तोड़ तोड़ के अलग कर देंगे। ये चूड़ी पहन करके सरकार चलाने का समय खत्म हो गया है। आज जो हुआ है वो अपमान है, संसद का अपमान है। डायलॉग को आप डिलीट करवा दें, शब्दों को हटवा दें, उससे क्या फर्क पड़ता है?
क्या फर्क पड़ता है? कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। सवाल यह है कि इस तरह करने की हिम्मत कहां से मिलती है? हिम्मत इसलिए मिलती है क्योंकि आप लोगों ने, सुप्रीम कोर्ट ने, संसद ने, सरकार ने, राष्ट्रपति ने इन लोगों की हिम्मत को बढ़ाने का काम किया।
बिल्कुल, इस तरह के स्लोगन्स को भले ही रिकॉर्ड से हटाने की बात कही जा रही है, लेकिन क्या लगता है आपको कल स्पीकर को लेकर भी वोटिंग होनी है, विपक्ष का रवैया जो है वो कुछ बदलेगा, सुधरेगा?
देखिए, ओवैसी को लेकर जो बात चल रही है कि ओवैसी ने जो नारेबाजी की, उसको लेकर सिर्फ इतना तक सीमित नहीं है कि उसके शब्दों को रिकॉर्ड से हटा दिया जाएगा। मांग उठ चुकी है, एप्लीकेशन दे दिया गया है, इसे फिर से शपथ लेने के लिए कहो, संसद से धक्के मारकर बाहर निकाल दो अगर ये मना करता है तो। ओवैसी क्या बोल रहा है? हमने क्या गलत कहा? हमने तो जय भीम जय मीम का नारा दिया, हमने अल्लाह अकबर कहा, हमने जय फलस्तीन कहा। इन सारे शब्दों को देखिए, इसमें एक शब्द जो है फिलिस्तीन जिंदाबाद, ये शब्द तुम भारतीय संसद के अंदर बोल रहे हो। अगर भारतीय जनता पार्टी का कोई सांसद हिंदू राष्ट्र जिंदाबाद कहता है तो क्या हिंदू राष्ट्र कोई ऐसा देश है जिसको संकेत किया जा सके? क्या यह कहा जा रहा है नेपाल जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अफगानिस्तान जिंदाबाद या अमेरिका जिंदाबाद? ये अगर आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल भारतीय संसद के अंदर करते हो कि फिलिस्तीन जिंदाबाद, यहां हिंदुस्तान जिंदाबाद के अलावा दूसरे देश के जिंदाबाद होने की बात संसद के अंदर तो होनी ही नहीं चाहिए। आप उसके लिए समर्थन मांग सकते हो, लेकिन उसके जिंदाबाद होने का क्या मतलब है ये ओवैसी को बताना पड़ेगा। कारण बताओ नोटिस जाएगा। इस व्यक्ति को तो देशद्रोह बताया जाना चाहिए, लेकिन भारतीय परंपराएं हैं, कानून है कि संसद के अंदर अगर कोई सांसद कुछ बात बोले तो उसको कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। सिर्फ और सिर्फ संसद में स्पीकर इस पर फैसला लेंगे, और अभी तो Protem Speaker हैं, लेकिन फिर भी ये चुनौती दी जा रही है, एप्लीकेशन दिया गया है और इस पर कार्रवाई होगी और ये कमेटी में जाएगा। जैसे महुआ मोइत्रा फंसी थी, अब ओवैसी भी फंसने वाला है, इसे धक्के मारकर संसद से बाहर निकालना चाहिए। अभी तो ये मामला शुरू हुआ है। इन जितने लोगों ने, ये जो देशद्रोही विपक्षी सांसद हैं, जो देश की गरिमा को नहीं समझते हैं, इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई अब एक-एक करके होगी, जैसा कि संकेत मिल चुका है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो अठारहवीं Lok Sabha के लिए सांसदों के शपथ ग्रहण कार्यक्रम में नवनिर्वाचित सांसदों ने अपने अपने सलीके से अपना शपथ लिया। किसी ने उर्दू, किसी ने हिंदी तो किसी ने संस्कृत भाषा में शपथ ग्रहण किया। इस दौरान कुछ सांसदों के शपथ ग्रहण के अंत में लगाए गए नारों ने संसद में जबरदस्त हंगामा मचा दिया है। तो वहीं कल लोकसभा स्पीकर को लेकर वोटिंग भी होनी है, पर उससे पहले ही विपक्ष बेदम नजर आ रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।